Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कुछ वैकेंसीज़ के बारे में और ये वैकेंसीज़ आपकी जो त्रिपुरा एफएसएल है उसके थ्रू निकाली गई हैं। तो आपकी जो त्रिपुरा में जितनी भी forensic science लेबोरेटरीज है वहाँ पर ये कुछ आपका रिक्रूटमेंट आया हुआ है, ठीक है। और ये जो वैकेंसीज़ हैं आपकी साइंटिफिक ऑफिसर की वैकेंसीज़ हैं और इसके साथ साथ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि ये वैकेंसीज़ में जितने भी फोरेंसिक स्टूडेंट्स हैं वो सभी एलिजिबल होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस की डिमांड नहीं करी गई है। तो ये वैकेंसीज फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए भी होने वाली हैं। तो अभी जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि क्या इसका क्राइटेरिया है, पूरी डिटेलिंग देख लेते हैं, किस तरह से रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, इसका एग्जाम किस तरह से होगा, तो ये सब कुछ जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी के साथ में, ताकि ये वीडियो सब तक पहुंच सके और जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो सभी लोग इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर पाएँ। अभी स्टार्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इसकी पूरी नोटिफिकेशन है Tripura public service commission Tripura का जो पीएससी है उसके थ्रू आई हुई है अगरतला। एंड ये एडवर्टीजमेंट नंबर है आपका। ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है बेसिकली फाइव वैकेंसीज़ के लिए रिक्रूटमेंट है। फाइव में से दो आपकी जनरल है एंड तीन वैकेंसीज जो है वो आपकी एसटी कैटेगरी की हैं। सो, जो आपकी स्टेट एफएसएल है त्रिपुरा में, वहाँ पर total number of vacancies five आई हैं और ये फाइव वैकेंसीज जो है थ्री डिफरेंट ब्रांचेस यानी कि तीन डिफरेंट डिसिप्लिन्स में, फॉर एग्जांपल आपका केमिस्ट्री, फिजिकल एंड बायोलॉजी, ये तीन डिवीजन में आपका ये वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपका पे स्केल क्या रहेगा, तो पे स्केल लेवल थर्टीन है यानी कि forty seven thousand six hundred रहने वाला है। और उसके अलावा यहाँ पर बाकी कुछ डिटेलें लिखी हुई तो आप इसको देख लीजिएगा। अभी हम वैकेंसी की बात कर लेते हैं कौन कौन से डिपार्टमेंट में और कितनी कितनी वैकेंसीज़ हैं। तो यहाँ पर पहली वाली जो वैकेंसी है वो साइंटिफिक ऑफिसर के लिए है, केमिकल साइंसेज डिवीजन के लिए, जहाँ पर आपका chemistry and toxicology division include करा जाएगा। यहाँ पर आपकी दो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं एंड यहाँ पर एक आपका जनरल है, एक आपका एसटी कैटेगरी के लिए है। सेकेंड जो है आपका वो बायोलॉजिकल डिवीजन के लिए है, जहाँ पर आपका एक तो बायोलॉजिकल और सीरोलॉजी डिपार्टमेंट के लिए है, अगला आपका डीएनए टाइपिंग के लिए है। तो यहाँ पर आपके दो नंबर ऑफ पोस्ट है बायोलॉजिकल साइंसेज में भी, यहाँ पर भी एक आपका अनरिजर्व है और एक एसटी कैटेगरी के लिए है। तीसरी वाली जो है ये भी साइंटिफिक ऑफिसर ही है, बट ये आपका फिजिकल साइंस और डिसिप्लिन में है, जहाँ पर आपका physics, ballistics and question document examination, ये डिवीजन में आपका रिक्रूटमेंट होगा। यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट वन है एंड यहाँ पर ये जो एसटी कैटेगरी है उनके लिए ये सीट आपकी रिजर्व है।
अब यहाँ पर आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये वैकेंसीज़ के लिए क्या त्रिपुरा स्टेट के ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। त्रिपुरा के साथ साथ जितने भी त्रिपुरा के बाहर के कैंडिडेट्स हैं, यानी कि जो त्रिपुरा स्टेट के कैंडिडेट्स हैं वो तो एलिजिबल हैं ही इन वैकेंसीज़ के लिए, लेकिन उसके अलावा जो त्रिपुरा से बिलोंग नहीं करते हैं वो लोग भी इन वैकेंसीज़ के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। लेकिन अगर वो लोग किसी कैटेगरी में फॉल करते हैं, जैसे कि S C, S T, O B C या फिर कोई दूसरी कैटेगरी में फॉल करते हैं, तो वो लोग यहाँ पर उस कैटेगरी में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जैसे कि आपका जो राजस्थान वाला एग्ज़ाम हुआ है, होने वाला है बेसिकली, तो उसमें जैसे था कि आपका जो राजस्थान के बाहर के कैंडिडेट्स थे वो सब जनरल में फ़ाइट करेंगे, वैसे ही यहाँ पर भी सेम कंडीशन है कि अगर कोई कैंडिडेट त्रिपुरा के बाहर का है और वो इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई करना चाहता है तो वो जनरल कैटेगरी में फ़ाइट करेगा, तो उसका जो पेमेंट होगा वो भी जनरल कैटेगरी वाला होगा। और उसके अलावा यहाँ पर जो आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस रहेगा, जो आपको सीट मिलेगी वो भी आपकी जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर मिलने वाली है। ठीक है, अब यहाँ पर अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें कि कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं कौन-कौन से डिवीजन के लिए, तो पहला है आपका केमिकल साइंसेस की अगर हम बात करें तो केमिकल साइंसेस में आपका जो मास्टर्स है वो 50% मार्क्स के साथ में केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री या फिर forensic science with chemistry at your BSc level. तो बैचलर्स लेवल पर आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए। एंड बेसिकली यहाँ पर बैचलर्स नहीं लिखा हुआ है, बट हाँ मास्टर्स में आपका forensic science विद केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट होना चाहिए from the recognised university. Next अगर हम बात करें बायोलॉजिकल साइंसेस की, तो यहाँ पर जो आपका है ये आपका मास्टर्स होना चाहिए, 50% मार्क्स सेम वही है। बाकी आपका बाकी के सब्जेक्ट है वो आप देख लीजिएगा, लेकिन forensic science में अगर आपने मास्टर्स कर रखा है तो आप इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। उसके अलावा नेक्स्ट आपका फिजिकल साइंसेज में भी वही सेम रहेगा, masters with 50% marks in physics, chemistry, mathematics, forensic science with physics और mathematics as one of the subject from any recognised university. So basically अगर आपका मास्टर्स forensic science में है तो आप इन तीनों ही तरह की वैकेंसीज के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। बट यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट दे रखे हैं, तो अगर आपका सब्जेक्ट वो है तो आप इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल होंगे। उसके अलावा डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन ये है कि आपका जो नॉलेज है बंगाली लैंग्वेज की और कोकबोरोक ये लैंग्वेज की अगर आपको नॉलेज है तो वो बेस्ट हो जाएगा। बाकी एज सच यहाँ पर कुछ कंपल्शन नहीं है कि आपको ये नॉलेज, आपको ये लैंग्वेज आनी ही आनी चाहिए। ये बेसिकली डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन के लिए यहाँ पर बात करी गई है। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट यहाँ पर बताई गई है कि आपकी 18 ईयर्स से कम नहीं होनी चाहिए और 40 ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब ये आपका कैलकुलेट किस बेस पर किया जाएगा, तो ये कैलकुलेशन आपकी होगी 16 अप्रैल 2022 के बेस पर। 16 अप्रैल 2022 के अकॉर्डिंग आप अपनी एज को कैलकुलेट करेंगे तो उस डेट पर आपकी जो एज है वो 18 से लेकर के 40 इयर्स के बीच में फॉल करनी चाहिए, तो आप इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो एस सी एस टी या फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स हैं तो उनको फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। और अभी आगे चलते हैं और देख लेते हैं कि इन वैकेंसीज़ को अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट क्या रहने वाली है। तो जो लास्ट डेट है इन वैकेंसीज़ को अप्लाई करने के लिए वो आपकी सिक्सटीन ऑफ अप्रैल है। सिक्सटीन अप्रैल को फाइव थर्टी पी एम से पहले पहले आपको इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में भी अभी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि ये जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, ये सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरह का रहने वाला है। तो यहाँ पर पहले तो आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन। वो रिटन एग्जामिनेशन आपका 180 मार्क्स का होगा, एमसीक्यू टाइप होगा, ओएमआर बेस्ड। ओएमआर बेस्ड का मतलब है कि आपका पेन पेपर मोड में पेपर होगा, ओएमआर शीट को आपको फिल करना होगा और एमसीक्यूज क्वेश्चंस आपसे वहाँ पर पूछे जाएंगे। कैसे कैसे पूछे जाएंगे वो भी यहाँ पर देख लेते हैं। तो एक तो आपका सेक्शन, सेक्शन वन रहेगा जहाँ पर आपका इंग्लिश लैंग्वेज, जनरल नॉलेज, यहाँ पर आपका कॉमन डिसिप्लिन्स रहेंगे आइटम नंबर वन टू थ्री, यानी कि जो आपके वैकेंसीज थी scientific officer, biological sciences, physical sciences and chemical sciences की, तो उन तीनों में ही जो कॉमन सब्जेक्ट रहेगा वो आपका रहेगा इंग्लिश लैंग्वेज एंड जीके। और ये जो क्वेश्चंस रहेंगे ये टोटल आपके सिक्सटी मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और इसके लिए आपको एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आपका नेक्स्ट है जो सेक्शन बी है वो आपका बेसिकली सब्जेक्ट मैटर पे। सब्जेक्ट मैटर का मतलब है कि अगर आप लोग केमिकल साइंसेस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका पेपर केमिकल के लिए होगा, बायोलॉजिकल साइंसेस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो बायोलॉजिकल का होगा, फिजिकल साइंसेस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फिजिकल साइंसेस का होगा। तो इस तरह से आपके सब्जेक्ट मैटर में जो क्वेश्चंस होंगे वो आपके 120 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और यहाँ पर इसको करने के लिए आपको टू आवर्स का टाइम दिया जाएगा। सो बेसिकली यहाँ पर सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने हैं और आपके दो जोन में होंगे, यानी कि सेक्शन ए और सेक्शन बी। जो सेक्शन ए रहेगा वो आपका जो आपका केमिकल्स, आपका बेसिकली इंग्लिश और जनरल नॉलेज पूछा जाएगा और जो सेक्शन बी रहेगा वहाँ पर आपका जिस पर्टिकुलर डिसिप्लिन के लिए आप अप्लाई करेंगे उसके लिए आप उसके क्वेश्चंस आपको वहाँ पर सॉल्व करने होंगे। उसके अलावा नेक्स्ट क्या है, यहाँ पर आपका हर क्वेश्चन के लिए wrong answer, multiple answer has been given by the candidate, so one fourth of the marks assigned to the question will be deducted. इसका मतलब है कि यहाँ पर अगर आप कोई भी क्वेश्चन को गलत करते हैं तो वहाँ पर आपकी निगेटिव मार्किंग भी होगी और निगेटिव मार्किंग आपकी वन फोर्थ की है। वन फोर्थ का मतलब होता है बेसिकली अगर आपने चार क्वेश्चंस गलत करे हैं तो उस पर आपका वन मार्क डिडक्ट हो जाएगा। उसके अलावा अगर हम एक क्वेश्चन की बात करें तो एक क्वेश्चन अगर आपने गलत किया है तो उस पर आपका पॉइंट टू फाइव मार्क्स जो है वो डिडक्ट होंगे। तो बेसिकली ये चीज़ ध्यान रखनी है कि निगेटिव मार्किंग है तो जिस क्वेश्चन पे आप श्योर हो बस वही क्वेश्चंस के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई, वही क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करके आना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो बात हो गई कि आपके 180 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे। सो बेसिकली 60 मार्क्स का आपका पेपर होगा। इसका मतलब कि अगर सेक्शन ए की बात करें तो 60 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और सेक्शन बी की बात करें तो 120 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ओवरऑल यहाँ पर 180 क्वेश्चंस हो जाएंगे और 180 क्वेश्चंस का मतलब है 180 मार्क्स। इसके बाद में आपका होगा इंटरव्यू और इंटरव्यू जो है वो आपका 20 मार्क्स का है।
तो यहाँ पर अगर हम ओवरऑल कैलकुलेट करें तो जो रिटन एग्जामिनेशन है वो 180 मार्क्स का है और जो इंटरव्यू है वो 20 मार्क्स का है। तो जो ओवरऑल आपके मार्क्स देखे जाएंगे वो 200 में आएंगे, क्योंकि 180 और 20 को जब आप ऐड करेंगे तो 200 आ जाता है और टोटल आपके जो ओवरऑल मेरिट लिस्ट आएगी तो वो आपके मार्क्स के बेस पर आएगा, तो 200 में ही आपका देखा जाने वाला है। तो अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि इंटरव्यू में कितने बच्चों को बुलाया जाएगा, सो बेसिकली जो आपका रिटन एग्जाम होगा उसमें जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होंगे वही आपके इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होंगे। तो इंटरव्यू में बेसिकली कितने लोगों को पास कराया जाएगा, तो यहाँ पर बताया गया है कि जितनी भी नंबर ऑफ पोस्ट है उसका फाइव टाइम्स यहाँ पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाने वाला है। तो अगर हम बात करें कि अगर सिर्फ बायोलॉजिकल साइंसेस की बात करें तो बायोलॉजिकल साइंसेस में दो वैकेंसी हैं, तो दो वैकेंसी को आप फाइव टाइम्स कर दीजिए, यानी कि सिर्फ टेन कैंडिडेट्स जो हैं उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। उसी तरह से आपका फिजिकल साइंसेस के लिए भी कर लीजिए और आपका जो केमिकल साइंसेज है उसके लिए भी कर लीजिए। तो कुल मिला के अगर हम बात करें तो ओवरऑल फाइव वैकेंसीज हैं और फाइव का फाइव टाइम्स कर दीजिए तो आपके टोटल कैंडिडेट्स जो सिलेक्ट होंगे ओवरऑल वो आपके टोटल ट्वेंटी फाइव आपके स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करा जाएगा फॉर इंटरव्यू, ठीक है। और फिर उसमें जैसे भी आपकी परफॉर्मेंस होगी उसके बेस पर आपकी मार्किंग होगी। अब आगे चलते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें कि ये जो आपका एप्लीकेशन है ये अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि candidates will have to submit application through online application portal. Online application portal से ही आपको इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई करना है। अभी मैं आपको ओपन करके दिखा दूंगी तो आपको क्लियरली अच्छे से समझ में आ जाएगा। बाकी जो इसकी ऑफिशियल लिंक होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगी। बाकी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन मिल जाएगी तो वहाँ से भी आप डायरेक्टली जा सकते हैं, ठीक है। और ये वैकेंसीज़ का रिक्रूटमेंट फिफ्टींथ ऑफ मार्च से स्टार्ट हुआ है और लास्ट डेट इसकी है सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल। अब यहाँ पर आगे चलते हैं और ये बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने डिस्कस कर लिए हैं ऑलरेडी, वही सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। अब हाँ, फीस रह गई थी, तो फीस की बात करें कि पेमेंट आपको कितना करना है इन वैकेंसीज़ को अप्लाई करने के लिए, तो यहाँ पर थ्री फिफ्टी रुपीज़ जो है ये जितने भी आपके जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं वो पे करेंगे, यानी कि जो त्रिपुरा के जनरल कैंडिडेट्स हैं वो लोग अप्लाई करेंगे। और जो टू फिफ्टी रुपीज़ हैं ये जो त्रिपुरा के एस सी एस टी और बी पी एल कार्ड होल्डर और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स हैं वो लोग टू फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करेंगे। लेकिन जितने भी आपके एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं जो कि त्रिपुरा के बाहर से बिलोंग करते हैं तो उनको जनरल कैटेगरी का पेमेंट करना हुआ है, जैसे कि इस वाली लाइन में लिखा हुआ है। तो इसका मतलब कि जो भी बाहर के कैंडिडेट्स हैं उनको थ्री फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना होगा, ठीक है। और बाकी की जो डिटेलिंग है वो मैंने ऑलरेडी आपको डिस्कस कर ली है। बाकी कुछ नॉर्मल से पॉइंट्स हैं तो आप चाहें तो उसको एक बार देख लीजिएगा। एंड अभी इसका जो सिलेबस है कि आपको क्या-क्या पढ़ के जाना है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप ये पूरा सिलेबस देख सकते हैं जो कि आपका त्रिपुरा की स्टेट के द्वारा ही निकाला गया है साइंटिफिक ऑफिसर की वैकेंसीज के लिए, फिजिकल साइंसेज, बायोलॉजिकल साइंसेज और केमिकल साइंसेज तीनों के लिए ही है। टोटल यहाँ पर लिखा हुआ है कि किस तरह से आपकी मार्किंग होगी, जो मैंने आपको बता रखा है वही सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। निगेटिव मार्किंग भी है और यहाँ पर इंग्लिश के थर्टी क्वेश्चंस आएंगे, जीके के थर्टी क्वेश्चंस आएंगे और जो आपका फिजिकल साइंसेस का रहेगा तो उसमें आपका 120 क्वेश्चंस आएंगे। अब इंग्लिश में क्या क्या पूछा जाएगा वो यहाँ पर आपके सामने लिखा है। जीके में क्या क्या पूछा जाएगा तो वो बेसिकली जो त्रिपुरा और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की जीके होगी वो आपके क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाने वाले हैं। उसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें सब्जेक्ट मैटर की, तो अगर आप फिजिकल साइंसेस के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपकी प्रॉपर फिजिक्स आएगी, जैसे कि आप ये जो सिलेबस है यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी डिटेल में आपकी फिजिक्स पूछी गई है। इसके अलावा नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर जो आपका केमिकल साइंसेज है तो वहाँ पर जो केमिकल साइंसेज है वहाँ पर जो बाकी चीज़ें हैं वो तो सेम रहेंगी, लेकिन जो आपका केमिकल साइंसेज यानी कि जो सब्जेक्ट मैटर होगा वो आपका प्रॉपर केमिस्ट्री डिपार्टमेंट का, ये केमिस्ट्री के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि ये सिलेबस आपके सामने इस टाइम पर है। अभी आगे चलते हैं और नेक्स्ट आपका बायोलॉजिकल साइंसेस की बात करें तो इंग्लिश और जीके का सेम वही रहने वाला है, बट जो आपका सब्जेक्ट मैटर है जहाँ पर आपके 120 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं वो आपका पूरा बायोलॉजिकल साइंसेस पूछा जाएगा, यानी कि प्रॉपर बायोलॉजी वहाँ पर आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। यहाँ पर आपके सामने ये पूरा सिलेबस है। तो ये जो सिलेबस है ये आपको मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगी, तो वहाँ से जाकर आप इसको देख सकते हैं। और उसके अलावा जो नोटिफिकेशन आई है वो भी आपको वहीं पर अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो बहुत डिटेल में इसको देख लीजिएगा और जैसा जैसा इसमें जो कुछ सिलेबस लिखा हुआ है उसको एज इट इज़ वैसे ही पढ़ के जाइएगा, आपको बहुत हेल्प होगी। इस सिलेबस को डिटेल में अगर आप कर लेते हैं तो आपका एग्जाम की चांसेस रहते हैं कि बहुत अच्छा आपका पेपर हो जाए। अभी हम चलते हैं आगे और देख लेते हैं कि इन वैकेंसीज़ के लिए अब अप्लाई करना कैसे करना है। बेसिकली बाकी सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन एप्लीकेशन किस तरह से करना है अब वो हम देख लेते हैं। सो, अभी हम आ चुके हैं त्रिपुरा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसकी लिंक है। उसके अलावा ये लिंक जो है आपको हमारे टेलीग्राम पर और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगी। तो अभी यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको नीचे करके स्लाइड करना है और यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है ऑनलाइन एप्लीकेशन का, यहाँ पर आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक पेज ओपन होगा और वो जो पेज रहेगा वो कुछ आपके सामने इस तरह से आने वाला है। यहाँ पर करना क्या है, आपको वापस से स्लाइड करके नीचे आना है और यहाँ पर आपके सामने करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग्स का आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको स्लाइड करना है, नीचे ले जाना है और फिर आप देखेंगे अलग-अलग टाइप के यहाँ पर रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करने का ऑप्शन है। आपको जिसमें अप्लाई करना है वो है आपका ये वाला, जहाँ पर लिखा हुआ है scientific officer, chemical sciences, biological sciences, physical sciences और ये एफएसएल के अंडर है गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट डेट भी क्लियरली लिखी हुई है सिक्सटीन ऑफ अप्रैल 2022 और यहाँ पर आपको जो अप्लाई हेयर का ऑप्शन है इस जगह पर, इस पर आपको करना है क्लिक। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक वापस से पेज ओपन होगा जहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स डालनी है, आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपकी Email id और फिर आपका एक ओटीपी आपके फ़ोन पर आएगा और वो जो ओटीपी रहेगा उसका यूज़ करते हुए आपको वापस से यहाँ पर डालना होगा। एंड then आपका जो एक पोर्टल है वो आपका बन जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। देन फर्दर आपको इस तरह से इसमें प्रोसेसिंग करनी होगी। अब कैसे करनी वो मैं आपको करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही आप अपनी सारी डिटेल्स को फिल कर लेंगे देन आपको जनरेट करना है ओटीपी।
अब इसके बाद में आपके फ़ोन पर एंड आपने जो ईमेल आईडी डाली है वहाँ पर आपको एक मिलेगा ईमेल, आपका एक ओटीपी आ जाएगा और वो जो ओटीपी है वो आपका टेन मिनट्स के लिए वैलिड रहेगा और वो आपको ओटीपी यहाँ पर करना होगा फिल। तो यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद में आपको कर देना है सबमिट और सबमिट करने के बाद में आपके सामने एक वापस से पेज ओपन होगा और उसमें देख लीजिए कि आपके सामने जो आपकी ईमेल आईडी है और जो आपने पासवर्ड है बेसिकली वो आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल है वहाँ पर आपको हो चुका है मेल। सो बेसिकली अब जो है आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है एंड then आपको वापस से अपनी डिटेल्स डालनी है। यहाँ पर सब कुछ अपना नाम, आपका middle name, last name, father's name, mother's name, nationality क्या है, तो ये बेसिक कुछ डिटेलिंग है, ये आपको यहाँ पर फिल आउट करनी है। और यहाँ पर बेसिकली ये भी पूछा गया है are you a bonafide resident of Tripura, तो यहाँ पर भी आपका येस और नो का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप नो ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपकी आईडी की डिटेल्स मांगी गई हैं और फिर बाकी जो चीज़ें हैं सिंपल सी बेसिक चीज़ें हैं वो आपको फिल करके सेव एंड सबमिट कर देना है। एंड then आगे कुछ और डिटेलिंग्स होंगे। तो ये बेसिकली कुछ ये फॉर्म को इस तरह से फिल करना है, बहुत सिंपल प्रोसीजर है, एज सच कुछ डिफिकल्ट नहीं है। लास्ट में आपका पेमेंट का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। सो बेसिकली ये कुछ इस तरह से मैं पूरा फॉर्म अभी कंटिन्यू करके नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मैं अभी फॉर्म को फिल नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो आप लोग ये फॉर्म को देख लीजिएगा और बेसिकली सिंपल प्रोसीजर ही, इसमें आपको डिफिकल्टी नहीं आने वाली है। और उसके अलावा जो चीज़ें हैं जैसे कि जो पीडीएफ है, जो सिलेबस की पीडीएफ है, इसकी नोटिफिकेशन है, वो सारी ही चीज़ें आपको हमारे टेलीग्राम पर अवेलेबल हो जाएगी और साथ ही साथ इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन भी मिल जाएगी, तो वहाँ से भी आप उसको देख सकते हैं, आप सारी पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक भी आपको वहीं पर अवेलेबल हो जाएगी। सो उम्मीद करती हूँ चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी एंड बेसिकली बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। हर एक बच्चा यहाँ पर आपका एलिजिबल होने वाले हैं, बेसिकली आप सभी इसमें एलिजिबल हैं, जितने भी फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं वो भी एलिजिबल हैं और ज़रूरी नहीं है कि त्रिपुरा के ही, त्रिपुरा के बाहर के कैंडिडेट्स भी इसमें एलिजिबल होने वाले हैं। तो ज़रूर से इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई करिएगा। साइंटिफिक ऑफिसर की पोस्ट है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, एग्जाम भी आपका होना है, इंटरव्यू भी आपका होना है, तो बहुत अच्छी मेहनत करिएगा, बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ में इसके प्रिपरेशन करिएगा और बस ये सोच लीजिएगा कि ये जॉब आपको लेनी ही लेनी है, ठीक है। सो अभी इस वीडियो को करते हैं एंड जितनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको दे दी है, उम्मीद करती हूँ सब कुछ क्लियर हो गया होगा। बट फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। और उसके अलावा वापस से एक रिक्वेस्ट कि इस वीडियो को सभी के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि जितने भी स्टूडेंट्स forensic science में इंटरेस्टेड हैं, इन वैकेंसीज़ के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर से उनको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिले और वो सभी लोग इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर पाएँ, ठीक है। एंड बाकी वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है और आपको इसमें से कुछ सीखने को मिला है, कुछ पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देंगे। और इसी तरह के और सारी वैकेंसीज़ के साथ साथ अगर आपको forensic science के बारे में पढ़ना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और टेलीग्राम का लिंक आपको बहुत आसान है, डायरेक्टली आपको टेलीग्राम पर सर्च करना होगा at the rate savvy forensics, आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है। सो अभी इस वीडियो को करते हैं end and thank you so much for joining me here.